आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं CDAC यानी कि centre for development of advance computing में जो है बहुत सारी वैकेंसी है, 560 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है। तो कैसे अप्लाई करना है पूरा प्रोसेस जो है बताएंगे, क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, सारी चीज़ जो है डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट शो कर रहा है, यहाँ पे जॉब लोकेशन शो कर रहा है। तो प्रोजेक्ट एसोसिएट के लिए 30 वैकेंसी है, प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए 250 वैकेंसी है, 50 वैकेंसी दोस्तों प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए है। देन दोस्तों 200 जो वैकेंसी है senior project engineer, module lead और प्रोजेक्ट लीड के लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी है। जॉब लोकेशन लगभग ऑल ओवर इंडिया है, जैसे कि बेंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, मना, मोहाली, देन दोस्तों Mumbai, Noida, Pune, Thiruvananthapuram, Patna, Jammu, Silchar, then corporate office of Pune, Guwahati, Srinagar, Chandigarh. तो लगभग ऑल ओवर इंडिया जो है इसका जॉब लोकेशन है। अगर आप इच्छुक हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। चलिए और क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके रिगार्डिंग बात करते हैं। मान लीजिए दोस्तों आप जो है प्रोजेक्ट एसोसिएट के अप्लाई कर रहे हैं, तो जैसे यहाँ पे व्यू एंड डिटेल है एंड अप्लाई का ऑप्शन है, इसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे दोस्तों पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन बता देगा, जैसे कि यहाँ पे number of vacancies, job location, qualification क्या रिक्वायरमेंट है, B B tech, post graduate अगर आपके पास है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, एम टेक कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, पी एच डी कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। फ्रेशर्स के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। और यहाँ पे कौन कौन सी ब्रांच एलिजिबल है ये देखिए, ब्रांच भी दिया गया है यहाँ पे, ये सारी ब्रांच जो एलिजिबल है। आप अपनी ब्रांच यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, इवन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, आपका इवन कंप्यूटर इंजीनियरिंग, बहुत सारी ब्रांच जो यहाँ पे एलिजिबल है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सैलरी भी दिया गया है 3.6 लाख से 5 लाख तक जो आपको सैलरी है, और इनिशियली जो है पाँच तीन साल के लिए आपको यहाँ पे रखा जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई करने का ये बटन है, इसको आपको क्लिक करना है। इसको जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपको मेल आईडी और फ़ोन नंबर डालना है। इसके बाद गेट ओटीपी करना है, तो आपके मेल आईडी और मोबाइल में जो है ओटीपी आएगा, उसको वेरीफाई कर देना है। इसके बाद जो आप रजिस्ट्रेशन करके जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पूछी गई है सारा इन्फॉर्मेशन जो है फिलअप कर सकते हो। इसी प्रकार दोस्तों अगर बात किया जाए बाकी पोस्ट के लिए, जैसे कि अगर बात किया जाए यहाँ पे कि जो प्रोजेक्ट लीड वाला वैकेंसी है, जैसे में 200 वैकेंसी है, इसमें कौन कौन से कैंडिडेट जो एलिजिबल है, तो यहाँ पे व्यू एंड डिटेल पे जाइए। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे 56 ईयर है, इसका मतलब यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा ही होगा, श्योरली है कि यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। यहाँ पे 3 से लेकर 7 साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, इसको हम अप्लाई नहीं करेंगे। अब बात करेंगे यहाँ पे और दूसरी पोस्ट के लिए जहाँ पे फ्रेशर्स कैंडिडेट जो एलिजिबल है, तो यहाँ पे देखते हैं इस पोस्ट के लिए, इस पोस्ट में भी दोस्तों आपको लग रहा है एक जीरो से लेके मतलब फ्रेशर्स लेके एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे देख लेंगे दोस्तों कि आप कौन सी पोस्ट के लिए जो है सुटेबल है। बाकी यहाँ पे अगर इसकी लास्ट डेट की, की बात की जाए दोस्तों, तो ये फॉर्म की जो लास्ट डेट है आपका 20 अक्टूबर रखा गया। तो 20 अक्टूबर से पहले जो आप यहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। क्वालिफिकेशन डिटेल, एज लिमिट वगैरह यहाँ पे आपको सब मैंने पहले ही बता दिया, हर एक वैकेंसी के सामने यहाँ पे शो कर रही है। अब सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे दिया गया है क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस एंड मिनिमम जो भी रिक्वायरमेंट है या रिटन टेस्ट वगैरह वो या सिलेक्शन प्रोसीजर वगैरह सब जो है आपको बता दिया जाएगा। अगर आप अप्लाई करते हो तो आपके मेल के थ्रू जो है सारी इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पे दे दी जाएगी। तो ये कुछ वैकेंसीज है दोस्तों, और यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, कैसे अप्लाई करना है पूरा प्रोसेस यहाँ पे बता दिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरव्यू का डेट जो है आने वाले दिनों में आपके मेल के थ्रू जो है बता दिया जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो जरूर अप्लाई कीजिए। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। अप्लाई करने का प्रोसेस पूरा मैं स्टेप बाय स्टेप नहीं बताया, क्योंकि दोस्तों मैं समझता हूँ कि आप समझ गए होंगे कैसे अप्लाई करना है। प्रोसेस बता दिया गया कि यहाँ से आप जा सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening. इसी तरह के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आता हो जरूर लाइक कीजिए।